जय हिंद दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों भारतीय Dak vibhag यानी कि India Post Office की हम लोग बात करेंगे दोस्तों, तो उस पर एक और वैकेंसी सामने निकल करके आ रही है, और वो है ग्रुप C की वैकेंसी, ठीक है ना दोस्तों। कौन कौन से पोस्ट पर वैकेंसी आई है, कौन कौन से लोग फॉर्म को फिल कर सकते हैं, क्या एज सैलरी सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा, सारा बेसिक डिटेल मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से दूंगा, ठीक है ना। तो दोस्तों वीडियो को आप लोग बिल्कुल अंत तक देखिएगा। और दोस्तों एक बात मैं और आपको बताना चाहता हूं कि काफ़ी सारे जो महाशय ऐसे होंगे जो कहेंगे कि सर आप फ्रॉड वीडियो बनाते हैं, कोई वैकेंसी नहीं आई है, तो मैं आपको प्रूफ भी दिखाऊंगा, ठीक है। ऑफिशियल नोटिफिकेशन दिखाऊंगा दोस्तों, उसमें नंबर ऑफ पोस्ट कितने हैं ये बताऊंगा, कौन कौन से सीट पे वैकेंसी आई है, कौन कौन से पोस्ट पे वैकेंसी आई है वो मैं बताऊंगा दोस्तों, सारा बेसिक डिटेल दूंगा, ठीक है ना। तो बस आप लोग वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। जैसा कि मैं बात कर रहा हूँ भारतीय Dak vibhag Group C की भर्ती के बारे में, देखिए ऑनलाइन आवेदन की अगर हम लोग बात करेंगे तो ऑलरेडी इसका ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट हो चुका है, ठीक है। लास्ट डेट जो आपका रहेगा वो 13 मई 2023 रहेगा, शाम को 5 बजे तक, ठीक है ना। और दूसरी चीज़ ये है दोस्तों कि ये जो वैकेंसी आई है वो ऑफलाइन है, ठीक है। ऑनलाइन के माध्यम से आप इसे फॉर्म को फिल नहीं कर पाओगे, तो मैं अभी सारा सब कुछ आपको बताऊंगा कि कैसे कैसे आपको फॉर्म को फिल करना है। देखिए अगर एज की हम लोग बात करेंगे तो 18 से 30 साल के जो कैंडिडेट हैं, जनरल कैंडिडेट की अगर हम लोग बात करेंगे तो 18 से 30 साल के जो कैंडिडेट हैं वो फॉर्म को फिल कर सकते हैं। उसके अलावा एज में छूट भी दिया जा रहा है। कितना छूट मिल रहा है? ओबीसी के कैंडिडेट को 3 साल और एससी एसटी के कैंडिडेट को 5 साल का यहाँ पे एज का छूट दिया जा रहा है दोस्तों। तो पर्याप्त मात्रा में यहाँ पे एज दिया जा रहा है, ठीक है ना। देखिए एक बात मैं आपसे कहना चाहता हूँ दोस्तों, क्योंकि इसमें एग्जाम होगा नहीं, ठीक है ना। ये जो भर्ती आई है इसमें एग्जाम नहीं होगा, स्किल टेस्ट के आधार पर आपका सिलेक्शन होगा, ठीक है। स्किल टेस्ट किस प्रकार से होगा वो मैं वीडियो में अभी आपको आगे बताऊंगा दोस्तों। और देखिए दोस्तों, चूंकि आप लोग गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करते हैं, विद्यार्थी हैं, तो उसके नाते मैं आपसे एक बात कहना चाहता हूं कि अगर आप लोग सरकारी नौकरी की तैयारी करते हैं ना, तो अपने लाइफ में केवल एक ही लक्ष्य रखिएगा, क्योंकि आपको मालूम है ना कि दो नाव पर पैर रख करके नैया पार नहीं होती है, ठीक ना। आप पार नहीं हो सकते हैं, आप डूब जाएंगे मझधार में। तो इस वजह से आपको केवल एक टारगेट लेकर के चलना है। अगर आज से 5 साल बाद या 8 साल के बाद जब कोई आपसे मिलेगा ना, तो आपसे ये नहीं पूछेगा कि आप कैसे हो, आपसे ये पूछेगा कि आप क्या करते हो, आपकी हैसियत क्या है, ठीक है ना। तो इस वजह से मैं अभी आपको कह रहा हूँ कि आपका चाहे जितना भी एज हो, 18 साल हो, 20 साल हो, 22 साल हो, 25 साल हो, तो अगर आप अगर गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हो ना, तो दोस्तों यही समय है और ये गोल्डन पीरियड है दोस्तों। 2023 से अच्छा मौका आपको नहीं मिलेगा, क्योंकि ये साल भर्तियों का साल है। आप लोग बिल्कुल लगे रहिएगा दोस्तों, ठीक है ना। लग करके तैयारी करिए और हर हाल में आपको जो है 2023 में एक सरकारी नौकरी ले लेनी है, ठीक है। देखिए अप्लाई मोड की अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों, तो जैसा कि मैंने आपको बताया है कि ऑफलाइन के माध्यम से ये फॉर्म फिल होगा और अप्लाई फीस यहाँ पे कोई पैसा नहीं लगेगा, यानी कि आप किसी भी कैटेगरी के अंतर्गत आते हो, जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस, एससी, एसटी, कोई पैसा यहाँ पे नहीं लगना है, यानी कि आप लोग बिल्कुल निःशुल्क फॉर्म को फिल कर सकते हो। एजुकेशन क्राइटेरिया क्या मांगा है, तो बहुत ज़्यादा नहीं मांग रखा है दोस्तों, बस एक चीज़ का इसमें थोड़ा सा प्रॉब्लम है, क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। देखिए कक्षा 8 का सर्टिफिकेट तो आपके पास होगा ही, ठीक है।
उसमें एक साल का एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट मांगा जा रहा है रिलेटेड ट्रेड से। रिलेटेड ट्रेड का मतलब जैसे मैकेनिक मोटर में किसी दुकान में या किसी गवर्नमेंट सेक्टर में या प्राइवेट सेक्टर में कहीं से भी आपने काम किया हो ना, ये पोस्ट के नाम यहाँ पे लिखे हुए हैं, ठीक है ना, तो आप उसे लगा करके दोस्तों एप्लीकेबल हो सकते हो। यदि दोस्तों अगर आपके पास वो एक साल का एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट नहीं, क्योंकि मैं जानता हूँ काफ़ी कम ही बच्चों के पास एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट ये वाला होगा, ठीक है ना, तो आईटीआई किए हुए बंदे यानी कि जो छात्र आईटीआई किए हुए हैं रिलेटेड ट्रेड से, वे इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। तो कहीं ना कहीं जो छात्र आईटीआई किए हैं उनके लिए बहुत ही गोल्डन अपॉर्चुनिटी होने वाली है। आप लोग जरूर फॉर्म को फिल कीजिएगा, अगर आप जो है अप्लीकेबल हो तो आप लोग जरूर फॉर्म को फिल कीजिएगा दोस्तों। और सैलरी की अगर हम लोग बात करेंगे ना, तो सैलरी इसमें जीडीएस से भी अच्छा मिल रहा है। शुरुआती सैलरी जो आपको दी जाएगी वो दी जाएगी उन्नीस हज़ार दो सौ से स्टार्टिंग होगा। दोस्तों आप लोग वीडियो में अंत तक बने रहेगा, मैं भी आपको नोटिफिकेशन भी दिखाऊंगा, क्योंकि काफ़ी सारे छात्र ऐसे होंगे जो कि कमेंट सेक्शन में कमेंट करेंगे कि सर आप फ्रॉड वीडियो बनाते हो, फेक वीडियो बनाते हो, कोई वैकेंसी नहीं आई है, तो मैं आपको पूरा प्रूफ दिखाऊंगा, ठीक है ना, ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी दिखाऊंगा दोस्तों, और उसमें जो सारा डिटेल दिया गया है वो भी बताऊँगा। उसके अलावा दोस्तों जॉब लोकेशन की बात करेंगे तो जॉब लोकेशन आपका रहेगा मुंबई में, ठीक है। जॉब लोकेशन जो है आपका मुंबई में रहेगा दोस्तों, यानी मुंबई में रह करके आपको काम करना पड़ेगा, ठीक है। ऑफलाइन फॉर्म रहेगा जैसा कि मैंने आपको बताया ही है। और देखिए सर्टिफिकेट के तौर पे क्या लगेगा, क्योंकि ऑफलाइन फॉर्म है दोस्तों, तो इसमें कोशिश आपको ये करना है ना कि देखिए जितने भी सर्टिफिकेट है वो तैयार होने चाहिए, उसके जीरोक्स कॉपी आपके पास होने चाहिए। कक्षा आठ या एक साल का जो एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है वो लगेगा, उसका सर्टिफिकेट होना चाहिए। या फिर अगर आप आई किए हो तो आई का आपका सर्टिफिकेट लगेगा। उसके अलावा कास्ट सर्टिफिकेट, यानी कि आप जिस भी कैटेगरी में आते हो, OBC, S C, S T, general, है ना, वो कास्ट सर्टिफिकेट लगेगा दोस्तों। उसके अलावा डोमिसाइल सर्टिफिकेट यानी कि रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट, आप परमानेंट कहाँ के निवासी हो वो चीज़ यहाँ पे लगेगा, उसका सर्टिफिकेट यहाँ लगना है। आधार कार्ड आपके पास होगा वो लगना है, ठीक है। उसके अलावा पासपोर्ट साइज फोटो वो तो होगा आपके पास, वो लगना है। तो इतनी सारी सर्टिफिकेट आपको लगा करके पोस्ट ऑफिस के थ्रू स्पीड पोस्ट कर देना है। देखिए फॉर्म कहाँ मिलेगा वो मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों। तो जहाँ पर कंपटीशन की बुक मिलती है ना, वहाँ पर आप जाइएगा, वहाँ आपको ये फॉर्म देखने को मिलेगा। भारतीय Dak vibhag Group C की ये वैकेंसी है दोस्तों, ठीक है। और देखिए इसमें एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है वो कहीं से का भी हो, गवर्नमेंट सेक्टर का हो या फिर प्राइवेट सेक्टर का हो या फिर किसी दफ्तर दुकान से भी किया हो, बस आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए एक साल का, ठीक है, तब जाकर के आप लोग फॉर्म को फिल कर सकते हो। अलग अलग पोस्ट पे ये वैकेंसी आई है दोस्तों। दोस्तों देखिए मैकेनिक मोटर व्हीकल पे ये वैकेंसी आई है। उसके अलावा मोटर व्हीकल इलेक्ट्रीशियन पे भर्ती आई है दोस्तों। वेल्डर है, टायरमैन है, पेंटर है, टिन स्मिथ है और ब्लैक स्मिथ, ये पोस्ट है दोस्तों। इस पोस्ट पर वैकेंसी आई है, ठीक है ना। तो दोस्तों अब सबसे पहले मैं आपको नोटिफिकेशन दिखा देता हूं दोस्तों, जिसमें कि सारा बेसिक डिटेल दिया गया है। तो उसके लिए आपको चलना होगा मोबाइल के स्क्रीन पे।
तो दोस्तों ये वो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है जो इंडिया पोस्ट ऑफिस में जो ग्रुप सी की वैकेंसी आई है दोस्तों, ministry of communication department of post India, ठीक है ना। यहाँ पे आप सभी लोग देख सकते हो दोस्तों, यहाँ बगल में डेट भी दिया गया है। और देखिए अगर हम लोग सीटों की अगर हम लोग बात करेंगे कि कौन कौन से पोस्ट पे वैकेंसी आई है, तो देखिए यहाँ पे एक लाइन पे जो है मैकेनिक मैकेनिक मोटर, उसके अलावा दोस्तों देखिए अलग अलग पोस्ट पे वैकेंसी आई है, tyreman, welder, tin smith, painter, black smith, अलग अलग पोस्ट पे वैकेंसी आई है दोस्तों। और ग्रुप सी की ये वैकेंसी है, ठीक है ना। नंबर ऑफ टोटल पोस्ट की अगर हम लोग बात करेंगे तो 10 पोस्ट पे ये वैकेंसी यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है दोस्तों, ठीक है ना। उसके बाद हम लोग नीचे चलते हैं, एलिजिबिलिटी की बात करेंगे तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे एक अच्छा आर्ट के साथ एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट मांगा जा रहा है, या फिर अगर आपके पास एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट नहीं है, आईटीआई आपने किया हो तो भी आप लोग अप्लाई कर सकते हो, ठीक है ना। क्वालिफिकेशन के तौर पे यहाँ पे सब कुछ दिया गया है, आप लोग भी यहाँ पे अच्छी तरीके से रीड कर सकते हो सारी चीज़ें। और दोस्तों ये जो नोटिफिकेशन है इसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप लोग वहाँ से भी अच्छे तरीके से रीड कर सकते हो। सिलेक्शन प्रोसेस की अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो इसमें किसी प्रकार का कोई एग्जाम नहीं होना है, ठीक है। तो सिलेक्शन कैसे होगा? सिलेक्शन जो होगा वो स्किल टेस्ट के आधार पर होगा, यानी कि जिस भी ट्रेड से आपने आईटीआई किया हो दोस्तों उसका स्किल टेस्ट लिया जाएगा और उसी प्रकार से आपका चयन होगा, किसी प्रकार का यहाँ पे कोई भी एग्जाम नहीं होगा, ठीक है ना। उसके अलावा दोस्तों मैंने आपको बताया कि यहाँ पे कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लगेंगे। देखिए ऑफलाइन फॉर्म है तो आप लोग को कैसे फॉर्म को फिल करना है, जहाँ पर कंपटीशन की किताबें मिलती हैं वहाँ पर जा करके पता करना है दोस्तों, आपको फॉर्म मिल जाएगा और स्पीड पोस्ट के द्वारा जो है आपको भेजना है, ठीक है ना। सारा यहाँ पे आपको सर्टिफिकेट का जो जीरोक्स कॉपी लगता है सब कुछ लगा देना है दोस्तों, मैंने आपको बता दिया है, यहाँ पे सब कुछ दिया भी गया है दोस्तों, वो चीज़ आप लोग अच्छी तरीके से देख लीजिएगा, ठीक है ना। तो यही सारा सब कुछ जानकारी देना था दोस्तों। फटाफट अगर आप लोग इंटरेस्टेड हो तो आप लोग जो है अप्लीकेबल हो दोस्तों, तो आप लोग अप्लाई कर सकते हो, ठीक है ना। यहाँ पे देखिए डेट भी दिया गया है दोस्तों, सारा सब कुछ यहाँ एप्लीकेशन का लास्ट डेट दिया गया है कि तेरह पाँच दो हज़ार तेईस तक जो है आप लोग लास्ट डेट है, आप लोग अप्लाई कर सकते हो, ठीक है ना। तो दोस्तों यही सारा सब कुछ बताना था, फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।